इतने सारे डब्बों का क्या करोगे?
हेलो दोस्तों, कैसे हो सब? दोस्तों, ये देखिए, इस तरीके के खाली डिब्बे मैंने बहुत सारे मेरे पास हो रखे हैं। तो आप लोगों के पास भी होंगे जिनका कि हमें कोई भी यूज़ समझ में नहीं आता कि हम इनका क्या करें। तो इनको कबाड़ी को दे देते हैं या फिर हम ऐसे ही इनमें मिट्टी डाल के पौधे लगा देते हैं। तो लेकिन मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ऐसी वीडियो जिनमें मैं इन सारे खाली डिब्बे को आपको बेस्ट यूज बताऊँगी, बिल्कुल लो कॉस्ट में और बहुत ही आसान तरीके से। तो आपके पास छोटे भी बड़े किसी भी तरीके के डिब्बे हों तो उनका आप अच्छे से यूज कर सकते हो। तो चलिए वीडियो में मेरे साथ बने रहिए और देखिए इनका बेस्ट यूज।
तो दोस्तों सबसे पहले मैंने क्या किया है, मैंने यहाँ पे थोड़ी सी जो वाइट सीमेंट होती है वो ले ली है, क्योंकि मेरे पास इस टाइम फेविकोल नहीं था। अगर आपके पास फेविकोल है तो आप उसका यूज़ कीजिएगा। तो इसको मैं क्या करूँगी, बिल्कुल पतला सा एक घोल तैयार कर लूँगी और इसका हम यूज करेंगे फेविकोल की जगह। तो मैंने ये पतला सा घोल तैयार कर लिया है, बस इतना ही पतला होना चाहिए और इसको हम यूज करेंगे। इसके साथ आपको चाहिए मार्कर और ये जो मिरर हैं छोटे बड़े, ये मैंने मिरर लिए, ये छोटे वाले साइज़ में है और इसके साथ ये बड़े लिए हैं। तो मिरर अगर आपके पास इस टाइप के डायमंड शेप के हैं तो बहुत अच्छा है, नहीं तो आप टूटे हुए मिरर को भी यूज कर सकते हो। <coughs> यहाँ मैं मार्क कर रही हूँ क्योंकि मैंने दो तरह के मिरर लिए हैं, तो उसमें हम डिज़ाइन देने के लिए बड़े वालों का एक फ्लावर बनाएंगे। उसके लिए मैं तीन तीन इंच का मार्क कर रही हूँ, लंबाई और चौड़ाई दोनों तरफ से, और थोड़ी तिरछा इसको रख रही हूँ ताकि ये डिज़ाइन में अच्छे लगें। तो इस तरीके से पहले इसको तिरछा करके और ऐसे कर लेंगे। अब हम इसको इस तरीके से लगाएंगे। इसकी जगह दोस्तों अगर आप चाहो तो फेविकोल का यूज करना, क्योंकि ये सीमेंट सूखने में बड़ा टाइम लगाएगी और जबकि फेविकोल आपका जल्दी से सूख जाएगा। और इसमें क्या होता है कि जब आप फेविकोल लगाएं तो इस तरीके से लगाएं कि एक साइड में लगाने के बाद सूखने दें, नहीं तो ये हिलने लगते हैं और हिल के अपनी शेप को बिगाड़ लेते हैं। तो ये देखिए आप अच्छे से शेप दें और इनको सूखने दें। हम इस तरीके से पूरे में अरेंज करेंगे, ये फ्लावर बनाएंगे और उसके बाद हम छोटे वाले मिरर का यूज करेंगे। तो शेप डिज़ाइन सॉरी आप अपने हिसाब से बना सकते हैं, कोई भी इस तरीके का बना सकते हैं। इनके साथ साथ और लगा लीजिए तो और बड़ा आपका डिज़ाइन बन जाएगा। अब क्या है, इन जो ये एक फ्लावर से दूसरे फ्लावर के बीच में जो गैप है उसको मैं इस तरीके से एक लाइन बना रही हूँ छोटे वाले से। तो थोड़ी थोड़ी दूरी में आप इससे एक लाइन बना सकते हैं या आप इसको रैंडमली भी, भी लगा सकते हैं, जो भी आपको लगे, या फिर इसी तरीके के सेम डिज़ाइन के आप फ्लावर और बना सकते हैं छोटे वालों से, वो आपकी इच्छा है, आप किसी भी तरीके से बना सकते हैं। तो हम इसको पूरा सजा लेंगे पहले कि इसको हमने कैसे करना है। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, हमने इसको लगा लिया है। अब हम क्या करेंगे, हमने अब जो वाइट सीमेंट और जो पुट्टी होती है उसको मैंने लिया है दोनों को बराबर मात्रा में, और इसको मैंने थोड़ा सा थिक पेस्ट बनाया है। यहाँ आपको ये पेस्ट थिक रखना है और जो हमारा जो डिब्बा है इसकी जो ये किनारी है जहाँ ढक्कन लगा होता है इसको हम थोड़ी सी अच्छी शेप बनाएंगे, क्योंकि ये फिर ऐसे नहीं लगना चाहिए ना कि ये हमने खाली डिब्बा लिया है। तो ये देखिए इसको ऐसे हम एक अच्छी सी शेप में ले आएंगे जिससे कि वॉश का रूप लगेगा। ये देखिए दोस्तों इस तरीके से। अब इसको जब आप इसको लगा लें तो थोड़ा-थोड़ा पानी लगा के इसको जब करेंगे तो ये बिल्कुल अच्छा हो जाएगा, चिकना हो जाता है, चमक आ जाती है जब आप इसको पानी के हाथ से ऐसे करेंगे। तो ये हमारा हो गया तैयार। अब हमें क्या करना है, इस जो आगे वा-, ऊपर वाला हिस्सा है इस पे भी हम मिरर लगा देंगे। डिज़ाइन आप अपनी मर्ज़ी से दें। तो मैंने क्या किया, जो बड़े वाले मिरर है उनको इसी सर्कल शेप में लगा दिया है। इसके साथ साथ आप छोटे वालों को भी लगा सकते हैं, वो आपके ऊपर आप किस तरीके से लगाएंगे। अब इसको हम सूखने के लिए रख देंगे और ये हमारा सूख के तैयार हो गया है। ये देखिए इस तरीके से। अब हमें क्या करना है, जो हमारी ये गैप बचा हुआ है इसको हमने भरना है। तो अगेन मैंने वही किया, हाफ ली है हमने वाइट सीमेंट और हाफ हमने पुट्टी ली है। इसकी जगह आप चाहो तो पूरी पुट्टी ले सकते हो और पूरी सीमेंट ले सकते हो, लेकिन आपको अगर पूरी पुट्टी ले रहे हो दोस्तों तो इसमें फेविकोल ज़रूर मिक्स करना, नहीं तो पुट्टी जल्दी ही टूट जाती है। तो अच्छे से फेविकोल मिक्स कर लेना और वाइट सीमेंट में भी चाहो तो आप कर सकते हो, वो आपकी इच्छा है। और ये मैंने जो कलर था मेरे पास पिंक, उसको मैंने इसमें मिक्स कर लिया। जो हम दीवारों पे पेंट करते हैं ना, ट्यूब आती है दोस्तों, वही वाला है ये। और इसको अच्छे से मिक्स करके पिंक वाले को अब हम इसको फिल कर देंगे इस तरीके से। ये सूखने के बाद करना है आपने, अगर आपके मिरर सूखे नहीं है तो ये हिल जाएंगे जगह से, लेकिन अगर आपने इनको अच्छे से सुखा लिया है तो फिर ये इस तरीके से फिल करोगे तो ये हिलेंगे नहीं। बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा आपको नहीं लगानी है, ये नहीं है कि आप बिल्कुल ऊपर तक इसको कर दें, एक्स्ट्रा है उसको हटा देना है दोस्तों। तो ये इस तरीके से आप गीले पानी का हाथ लें और थोड़ा सा हटा दें, नहीं तो आपको बाद में पता नहीं चलेगा कि आपका डिज़ाइन कहाँ है और डिज़ाइन छुप जाएगा। तो इसके लिए मैंने क्या किया, थोड़ा थोड़ा एक्स्ट्रा पानी का हाथ लगाते हुए इसको एक्स्ट्रा को निकाल दिया। बाकी जो हम इसको चिकना करते हैं वो बाद में हम सैंड पेपर से कर लेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हो कि हमें बहुत ज़्यादा ओवर कर दें हम इसको और बाद में मुश्किल हो। तो इसके लिए मैंने एक्स्ट्रा जो है थोड़ा-थोड़ा दिखने लायक बना दिया कि यहाँ हमें अपने मिरर दिखाई दे। तो ये बहुत सुंदर वाश, और जितनी बड़ी आपका डिब्बा होगा दोस्तों तो ये फ्लोर वाश भी आप बना सकते हैं, बहुत सुंदर लगते हैं, किसी भी कॉर्नर में रख दीजिए। और अब हम इसको सूखने देंगे।
सूखने के बाद इसको देखते हैं। अब हमें क्या करना है दोस्तों, अब जैसे इसका नीचे का बेस हमने ऐसे ही छोड़ दिया था, इसको हमने अच्छे से शेप देनी है और जो ये वाली बची हुई थी हमारी पुट्टी और वाइट सीमेंट, इसी को मैंने थोड़ा सा और टाइट कर लिया ताकि ये शेप में अच्छे से रहे और इसको फिर हमने सुखा लिया। सूखने के बाद ये बस मुझे ये सैंड पेपर से इसको साफ़ कर देंगे ताकि ये जो हमारे मिरर हैं अच्छे से चमकने लगें और इसमें भी चमक आ जाए। लेकिन दोस्तों मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा क्योंकि जो मैंने कलर डाला था पिंक, वो सूखने के बाद बिल्कुल लाइट हो गया। तो जबकि मैं पिंक चाहती थी क्योंकि वो मेरे पर्दों के साथ मैच करता। अब मैं देखती हूँ इसको पेंट करूँगी, नहीं तो मुझे बहुत लाइट लग रहा है। आपको कैसा लग रहा है ये वाला कलर? और मुझे ज़रूर कमेंट करके बताएँ कि आपको ये हमारा वॉश कैसा लग रहा है। इतना लाइट दोस्तों मुझे नहीं रखना, मैं इसको पेंट करूँगी। और मैंने इसको ऑयल पेंट कर लिया, अच्छा डार्क पिंक कलर जो कि मेरे पर्दे के साथ मैच करेगा और मुझे ऐसा ही चाहिए था। तो आपको मेरा वाश कैसा लगा दोस्तों? बहुत सुंदर लग रहा है ये, इतना अच्छा वीडियो में लग भी नहीं रहा जितना कि ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर है। इसको आप किसी भी कॉर्नर में रख के अपने घर को सजा सकते हो, बहुत ब्यूटीफुल है। Thank you दोस्तों, बाय बाय।